नमस्कार मैं हूँ आपके साथ मीनाक्षी इस वीडियो में आप हरिताली का तीज के वृत की कता सुनेंगे तो चलिए कता प्रारंब करते हैं जिसके देव केशो पर मंदार अर्थात आग के पुश्पो की माला शोभा देती है और जिन भगवान शंकर के मस्तक पर चंद्र औ और कंठ में मुंडो की माला पड़ी हुई है जो माता पारवती देव्यवस्तरों से तता भगवान शंकर दिगंवर वेश धारन किये हैं उन दोनों भवानी शंकर को नमस्कार करती हूँ कैलाश परवत के सुन्दर शिकर पर माता पारवती जी ने श्री महादेव जी से प्रकट कीजिए हे जगतनात आप आदी मद्य और अंतरहित हैं आपकी माया का कोई पार नहीं है आपको मैंने किस भाती प्राप्त किया है कौन से वरत तप या दान के पुनफल से आप मुझको वर रूप में मिले श्री महादेव जी बोले हे देवी सुनो मैं तेरे सम्मु उस वरत को कहता हूँ जो परम गुप्त है जैसे तारागड़ों में चंद्रमा और ग्रहों में सूर्य वर्णों में ब्राम्मन देवताओं में गंगा पुराणों में महाभारत वेदों में साम और इंद्रियों में मन्स रेष्ट है वैसे ही पुराण और वेद सब में इसक प्रवत को किया था जो मैं तुम्हें सुनाता हूँ पारवती जी बोली हे प्रबू इस व्रत को मैंने किसलिए किया था यह मुझे सुनने की इक्षा है सो क्रपा करके कहिए संकर जी बोले आर्या वर्त में हिमालय नाम का एक महान परवत है जहां अनेक प्रकार की भूमी अनेक प्रकार के व्रक्षों से सुसोबित है जो सदैव बर्फ से ढके हुए तथा गंगा की कलकल ध्वनी से शब्दाय मान रहता है हे पारवती जी तुमने बाले काल में उसे इस्थान पर परम तप किया था और तुमने बारह वर्ष तक जल में रहकर तता बैसाक मास में अगनी में प्रवेश करके तप किया रावन के महीने में बाहर खुले में निवास कर अनत्याक कर तब करती रही तुम्हारे उस कष्ट को देखकर तुम्हारे पिता को बड़ी चिंता हुई वे चिंतातुर होकर सोचने लगे कि मैं इस कन्या की किस से शादी करूँ इस अफसर पर दैवयोग से ब्रह्मा जी के आज्या है नारज जी बोले है गिरी राज मैं विश्णु भगवान का भेजा हुआ यहां आया हूँ तुम मेरी बात सुनो आप अपनी कन्या को उत्तम वर को दान करें ब्रह्मा इंद्र शिव आदी देवताओं में विश्णु भगवान के समान कोई भी उत्तम नहीं है इ हिमाले बोले यदि भगवान वासुदे स्वयमी कन्या को ग्रहन करना चाहते हैं और इस कारी के लिए ही आपका आगमन हुआ है तो वह मेरे लिए गौरव की बात है मैं अवश्य उन्हें ही दूँगा हिमाले का यह आश्वसन सुनते ही देवर्शी नारत जी आकाश में अंतरध्यान हो गए और शंक, चक्र, गदा, पद्म एवं पितांबर धारी भगवान विश्णु के पास पहुंचे नारत जी ने हाँ जोड़कर भगवान विश्णु से कहा प्रभू आपका विवायकार निश्यत हो गया है इधर हिमाले ने पारवती जी से प्रसनता पूर्वक कहा है पुत्री मैंने तुमको गरुण धज भगवान विश्णु को अरपन कर दिया है पिता के इन वाक्यों को सुनते ही पारवती जी अपनी सहेली के घर गई और प्रत्वी पर गिरकर अत्यंत प्रत्वाइब करने लगी उनको विलाप करते हुए देखकर सक्की बोली है देवी तुम किस कारण से दुख पाती हो मुझे बताओ मैं अवश ही तुमारी इच्छा पूर्ण करूंगी पारवती बोली है सक्की सुन मेरी जो मन की अभिलाशा है सुनाती हूं मैं श्री पिता जी ने ना देखा हो तुम वहाँ चली जाओ तब हे देवी पारवती तुम अपनी सक्की का यह वचन सुन ऐसे ही वन को चली गई पिता हिमाला ने तुमको घर पर ना पाकर सूचा कि मेरी पुत्री को कोई देव दानाव अत्वा किरनर हरण करके ले गया है मैंने ना मूचा दूर होने पर गिरी राज से बोले कि हमें आप अपनी मूचा का कारण बताओ हिमाले बोले मेरे दुख का कारण यह है कि मेरी रत्न रुपी कण्या को कोई हरंकर ले गया या साप डस गया या किसी सिंग या व्यागर ने मार डाला है वह ना जाने कहां चली गई है या उसे राक्षस ने मार डाला है। इस प्रकार कहकर गिरी राज दुखित होकर ऐसे कापने लगे जैसे तीवर वायू के चलने पर कोई व्रक्ष कापता है। तुम अन जल का त्याग करके बालू का लिंग बना कर मेरी अराधना करती रही। उस समय पर भादरुपद मास की हस्त नक्षत रियुक्त त्रतिया के दिन तुमने मेरा विदी विदान से पूजन किया तथा रात्री को गीत गायन करते हुए जागरण किया। तुमारे उस महा हैं तो आप महादेव जी ही मेरे पती हो। मैं तथास्तु ऐसा कहकर कैलाश परवत को चला गया। और तुमने प्रभात होते ही मेरी उस बालू की प्रतिमा को नदी में विसर्जित कर दिया। हे शुभे तुमने वहां अपनी सखी सहित व्रत का परायन किया। इतने में तुम्हें ढूंटे ढूंटे उसी घनेवन में आ पहुँचे। उस समय उन्होंने नदी के तट पर दो कन्याओं को देखा। तो वे तुम्हारे पास आ गए और तुम्हें हिरदय से लगा कर रोने लगे। और बोले बेटी तुम इस सिंग व्यागरादी युक्त गने जं शंकर जी को समर्पित कर दिया है किन्तु आपने इसके विपरीत कारे किया इसी लिए मैं वन में चली आई ऐसा सुनकर हिमवान ने तुमसे कहा कि मैं तुम्हारी इक्षा के विरुद यह कारे नहीं करूंगा तब वे तुम्हें लेकर घर को आए और तुमारा विवाय मेरे प्रिये उसी व्रत के प्रभाव से तुमको मेरा अरधासन प्राप्त हुआ है इस व्रत राज को मैंने भी अभी तक किसी के सम्मुक वरण नहीं किया है हे देवी अब मैं तुम्हें यह बताता हूँ कि इस व्रत का यह नाम क्यों पड़ा तुमको सकी हरण करके ले गई थी इसलिए इस व्रत का हरिताली का नाम पड़ा परवती जी बोली है स्वामी आपने इस व्रत राज का नाम तो बता दिया किन्तु मुझे इसकी विदी एवं फल भी बताईए कि इसके करने से किस फल की प्राप्ती होती है तब भगवान शंकर जी बोले इस इस्त्री जाती के अति उत्तम वरत की विदी सुनिये। पुष्प आदी से विदिपूर्वक पूजन करें, अनेकू नविद्यों का भोग लगावें और रात्री को जागरण करें, नारियल, सुपारी, जवारी, नीमू, लौंग, अनार, नारंगी आदी रितुफलों तता फूलों को एकत्रित करके दूप दीप आदी से पूजन क करके कहें, हे कल्यान स्वरूप शिव, हे मंगल रूप शिव, हे मंगल रूप महेश्वरी, हे शिवे, सब कामनाओं को देने वाली देवी कल्यान रूप तुम्हे नमस्कार है, कल्यान स्वरूप माता पर्वती हम तुम्हे नमस्कार करते हैं, भगवान शंकर जी को सदयव नमस्कार करते हैं, हे ब्रह्मरूपणी जगत का पालन करने वाली मा आपको नमस्कार करते हैं, हे सिंग वाइनी मैं सांसारिक भैसे व्याकुल हूँ, तुम मेरी रक्षा करो, हे महेश्वरी मैंने इसी अभिलाशा से आपका पूजन किया है, हे परवती माता, आप मेरे उपर प्रसन्न होकर मुझे सुख और सौभाग प्रदान कीजिए इस प्रकार के शब्दों द्वारा ओमा सहित शंकर जी का पूजन करें विदिपूर्वक कथा सुनकर गव, वस्त्र, आबूशन, आदिब्रामनों को दान करें इस प्रकार से व्रत करने वाले के सब पापनश्ठ हो